सीधी में पुलिस अधीक्षक के एक साल के कार्यकाल के लेखा जोखा आबा है। ये लेखा जोखा से पूरे सीधी जिलावासिन का एक बेहद अच्छी उम्मीद दिखान कि सीधी में अवैध रूप से चल रहे व्यापार पर सीधी नवागत पुलिस अधीक्षक के आए के बाद लगाम दिखान। आज सीधी के पुलिस सभागार में प्रेस कॉन्फ्रेंस रही। यह दौरान सीधी पुलिस अधीक्षक से मुखातिब होकर हमू को मौका मिला। पहले तो बहुत बहुत स्वागत और बहुत बहुत कार्यकाल खातिर अपना का बधाई एवं शुभकामना।
बहुत बहुत धन्यवाद कनिष्क जी आपका। और आज ये प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं थी, एक अनौपचारिक सभी जो मीडिया के साथी हैं उनके साथ में एक वार्तालाप थी। उनकी तरफ से जो सकारात्मक सुझाव और हमारी जो कमियां पिछले वर्ष में रही है उसको दूर करने का एक प्रयास था। और जहां पे हमें सुधार की आवश्यकता है, जो हमारी कमियां रह गई है उसको सुधार करते हुए और अधिक सकारात्मक क्या कार्य कर सकते हैं, समाज हित में क्या काम कर सकते हैं, उसको लेकर सभी लोगों के साथ में एक बैठक थी।
सर, आप लगातार जो है एक साल के दौरान अब सीधी को आपने भी अच्छी तरह से जान लिया, पहचान लिया, सब कुछ होगा। सर, प्रमुख समस्या क्या दिख रही है यहाँ पे, क्या है संगठित अपराध कौन से है और गैर संगठित अपराध कौन से है, इसका क्या आपने डिफिनीशन निकाला?
देखिए, जो है सीधी एक पहले तो मैं बता दूं कि यहाँ पे आदिवासी और जो हमारा फॉरेस्ट एरिया बहुत बड़ा एरिया है और सीधी में जो है विकास की लहर अभी चले जा रही है और सीधी में अभी वो विकास की बहुत सारी संभावनाएं हैं। इस दौरान बहुत सारी चीज़ें सीधी में ऐसी है जो ऑर्गेनाइज्ड क्राइम एक्टिविटी के अंदर आती है, जो कई लोग ऐसे होते हैं जो समाज के हित को प्रभावित करते हैं, उसको दूर करने का काम, उसको रोकने का काम पुलिस विभाग का रहता है। ऑर्गेनाइज्ड एक्टिविटी में जो ऑर्गेनाइज्ड माफिया आपने पूछे हैं वो राज्य शासन द्वारा भी परिभाषित किए गए हैं। उसमें अवैध शराब को लेके, अवैध नशा जो बेचने वाले हैं जो हमारे नारकोटिक्स ड्रग्स में आते हैं, इलीगल माइनिंग माफिया जो होते हैं जो माइनिंग माफिया की श्रेणी में आते हैं, इसके साथ साथ में जो अन्य प्रकार के जो माफिया हैं जैसे चिट फंड जो कंपनियां जो चलाते हैं, जो फाइनेंशियल क्राइम्स में आते हैं, वित्तीय अपराधों में आते हैं, गैर बैंकिंग फाइनेंशियल संस्थानों वाले लोग जो हैं जो लोगों के पैसे लेके गायब हो जाते हैं गरीब जनता के, वो भी ऑर्गेनाइज्ड क्राइम में आते हैं। इसी के साथ लैंड माफिया जो भू माफिया बोलते हैं कि सरकारी संपत्ति पे कब्जा करना या किसी प्राइवेट व्यक्ति की संपत्ति पे कब्जा करना, वो भी ऑर्गेनाइज एक्टिविटी में आता है। इसके साथ साथ में जो गबन करने वाले जो लोग होते हैं, जो शासकीय जो संसाधन प्रदाय किए गए हैं, जैसे उचित मूल्य दुकानों से राशन की कालाबाजारी करना या मिलावटखोरी वाले माफिया जो हैं, ये सभी माफिया की श्रेणी में आते हैं और उन सभी माफिया की कैटेगरीज में पुलिस ने बहुत अच्छा काम किया है पिछले एक वर्ष में।
निश्चित तौर पर सर, जैसे आपने अभी काफ़ी अपराधों का जो है वर्णन किया कि सीधी में ऐसे अमूमन अपराध देखने को मिलते हैं, आप जैसे यदि कहा जाए कि हत्या जैसे मामले और यदि कहा जाए तो ये कितनी सफलता मिल पाई है आपको इसको डिकोड करने में, मतलब यदि कहीं हत्या होती है तो कितने ऐसे मामले आए जिसको आपने तत्काल रूप से जो है पूरा निपटारा किया?
देखिए, हत्या के जितने भी मामले आए हैं पिछले एक वर्ष में नए मामले, उसमें एक अपराध को छोड़ के शेष सभी हत्याओं का खुलासा किया जा चुका है। और कई ऐसे जो गंभीर किस्म के अपराध हैं, चाहे वो कुसमी के हमारे शासकीय स्टाफ नायब तहसीलदार पे हमला हो, चाहे अन्य जो शहर के बाहर बाईपास पे एक बॉडी हमें मिली थी, 302 मर्डर का केस था, उसका खुलासा हो, या कमर्जी थाना क्षेत्र में दो हत्याएं एक साथ हुई थी, रामपुर थाना क्षेत्र के अंदर भी इस तरीके के गंभीर अपराध हुए हैं। ये समस्त हत्याओं के प्रकरणों का पुलिस ने रिकॉर्ड 72 घंटे के अंदर प्रत्येक हत्या का खुलासा किया है। जो हमारे गंभीर आईपीसी अपराध हैं उन सभी का खुलासा किया है। इसके साथ साथ में जो प्रॉपर्टी ऑफेंडर्स हैं, कोई ऐसे गंभीर लूट की वारदातें पूरे साल भर में प्रिवेंट करने में पुलिस सफल रही है। लूट की वारदात हो, चेन स्नैचिंग हो, नकबजनी, बड़ी बड़ी जो गृह भेदन वाली चोरियां, नकबजनियाँ हों, ये सारे अपराध पुलिस ने प्रिवेंट किए हैं, रोके हैं। चाहे नाइट गश्त हो, चाहे हमारी इवनिंग गश्त हो, ये बहुत इफेक्टिव तरीके से कराई गई है। पिछले एक साल में कहीं पे भी इस तरीके की सनसनी फैलाने वाली बहुत बड़ी जो प्रॉपर्टी संबंधी अपराध हैं, संपत्ति संबंधी अपराध हैं किसी व्यक्ति की, इतना शादी का सीज़न आया, व्यापारियों के साथ में सभी लोग महफूज रहे, पुलिस की व्यवस्था चाक चौबंद रही और इसी तरीके से हम लोग आगे भी सभी लोगों के सहयोग से ये व्यवस्था कायम रखेंगे।
सर, आपने अभी कहा हत्या जैसे अपराध हुए हैं, तो सर हत्या के अपराध में वजह क्या निकल के सामने आई कि प्रमुख, क्योंकि कारण भी पता लगाना आपका ही काम है कि क्या वजह रहती है कि जो इस तरह से मर्डर जैसे, क्योंकि सीधी एक ऐसा छोटी जगह है, यहाँ कुछ इतना जो है ये इस तरीके की वारदात सुनने को नहीं मिलती, मगर वजह क्या सामने आती है कि इस तरह से हत्या और जैसे गंभीर अपराध घटित होते हैं सीधी जैसी जगह?
देखिए, एक तो हत्या की जो अपराधों की संख्या है वो पिछले सालों की हत्या की तुलना में लगभग सेम रही है। हत्या के अपराध में वृद्धि नहीं हुई है, न कमी हुई है। अधिकांश हत्याएं जो है वो पारिवारिक विवाद को लेके या अपनी जो दोस्ती में कुछ नशे में कुछ व्यक्तियों के द्वारा ये कृत्य करने से, या पति पत्नी या अन्य उन लोगों के बीच में व्यक्तिगत झगड़ों को लेके बहुत सारी, या ज़मीनी विवादों को लेके बहुत सारी इस तरीके की घटनाएं घटित हुई है।
निश्चित तौर पर सर, महिला अपराध को लेकर जो है सरकार भी, मध्य प्रदेश की सरकार भी जो है प्रतिबद्ध है। अभी महिला थानों का शुभारंभ हो रहा है, क्या मानते हैं सर कि एक साल के कार्यकाल के दौरान में महिला अपराधों पर कितना अंकुश आपने लगा पाया और कितनी महिलाओं को न्याय दिला पाए हैं, मतलब यदि बात की जाए?
देखिए, महिला अपराध हमारा जो प्राथमिकता वाला एरिया है और महिला अपराध की दिशा में एक नया महिला थाना जैसा आपने बताया है वो चालू किया गया है, उसका और अच्छे से अभी शुभारंभ किया जाना है। माननीय मुख्यमंत्री जी द्वारा 42 जिलों में ऐसे महिला थाने पूरे प्रदेश में खोले गए हैं। परिवार परामर्श के साथ साथ में अन्य चीज़ें जो है पति पत्नी के झगड़े या अन्य जो पारिवारिक झगड़े हैं वहाँ पे उन चीज़ों को एड्रेस किया जाएगा। महिला अपराधों में गंभीर महिला अपराध, इस तरीके के सनसनी फैलाने वाले महिला अपराध सीधी में घटित नहीं हुए हैं पिछले साल में, और जितने भी अपराध घटित हुए हैं उसमें आरोपियों की गिरफ्तारी तत्काल की गई है और तत्काल उनको जेल भेजा गया है और उनके जो अभियोजन की कार्रवाई है जो न्यायालयीन स्तर पर पेंडिंग है उनको भी तेज़ करने की कार्रवाई लगातार जारी है। ऐसे कोई भी महिला अपराध नहीं है जिसमें आरोपियों की तत्काल गिरफ्तारी नहीं हो पाई है।
सर, महिला थाना जो खुला है उसका जिलेवासी लाभ कैसे ले सकेंगे, उसके बारे में थोड़ा बताएं।
देखिए, महिला थाना एक सकारात्मक और एक सोशल पहल है जिसमें दहेज से संबंधित, मानसिक प्रताड़ना, शारीरिक प्रताड़ना से संबंधित चीज़ें हैं या पारिवारिक क्लेशेस को लेके है, चाहे इसके साथ साथ में अन्य महिला संबंधी अपराध जैसे फ़ोटोज़ किसी की खींचना, किसी को ब्लैकमेल करना, महिलाओं बच्चियों के साथ में जो अन्य अपराध होते हैं, बहला फुसला के नाबालिग बच्चियों को बच्चों को ले जाना, ये सभी महिला अपराध की कैटेगरी में आता है। और सब जैसे जैसे लोगों को पता चलेगा ये पूरे इसका क्षेत्राधिकार पूरा सीधी जिला है, तो कहीं का भी फरियादी इस थाने में आके अपनी रिपोर्ट कर सकता है। इसका पूरा सीधी जिला भर का क्षेत्राधिकार रहेगा और इसमें जो इसका जो थाना प्रभारी रहेंगे वो महिला थाना प्रभारी रहेंगे और काफ़ी स्टाफ महिला स्टाफ रहेगा और वो संवेदनशील स्टाफ रहेगा। और वहाँ पे हम लोग काउंसलर्स की नियुक्तियाँ भी करेंगे जो परिवार परामर्श टाइप वाला काम करेगी कि कैसे परिवार जो टूटते हुए परिवार हैं उनको बचाया जा सके। जो माननीय न्यायालय के भी निर्देश हैं कि प्री काउंसलिंग जो है अपराध दर्ज करने से पहले अगर काउंसलिंग से अगर मामला शांत हो सकता है तो वो भी उसमें की जाएगी। और ये सामाजिक पहल है और सभी लोगों को इसमें बढ़ चढ़ के आगे आना चाहिए और महिलाओं को के लिए ये बहुत ही हितग्राही साबित होगा।
निश्चित तौर पर सर, अब लगातार जो है सीधी शहर के अंदर लगातार ये मांग हो रही है कि शहर के अंदर सीसीटीवी कैमरे लगाए जाए, जिससे जो है कई बार विधायक मंच से बात आई कि उनके द्वारा दिया गया है। सवाल ये उठ रहा है सर कि आखिर पुलिस क्यों इस पर सफल नहीं हो पा रही है, कहाँ दिक्कत कहाँ आ रही है कि शहर में सीसीटीवी व्यवस्था नहीं बहाल हो पा रही?
देखिए, बात सही है और बहुत ही ये दुर्भाग्यपूर्ण है कि सीधी में अभी भी सीसीटीवी व्यवस्था नहीं है। इस दिशा में माननीय सीधी विधायक जी ने भी कुछ विधायक निधि से पैसा दिए थे जो नगरपालिका को दिए गए हैं और नगरपालिका उसमें एजेंसी बनाई गई है, वो पैसे उस संस्था के पास में है और उनसे अपेक्षा है कि वो जल्दी से जल्दी ये काम पूरा करेगी। और लेकिन इसके साथ साथ में प्रदेश शासन स्तर से भी मैंने मांग की है और यहाँ से हमारे विभाग के माध्यम से, क्योंकि कई बड़े ज़िलों में, छोटे ज़िलों में भी इस तरीके के कैमरेज़ लगाए गए हैं, तो मैंने रिक्वेस्ट लेटर्स भेजा गया है। जैसे ही वहाँ से टेंडर होगा तो अपने ज़िले के अंदर भी इस तरीके की सीसीटीवी पूरा सिस्टम और सीसीटीवी कंट्रोल रूम और एक वीडियो वॉल होता है कि जिसमें लगभग 100 कैमराज़ के आसपास का पूरी दीवार पे दिखता है, और एक जगह पे बैठते हुए पूरे शहर के चारों या पांचों कोने जितने भी हैं, जितने आवागमन के जो रास्ते हैं वो सारे ट्रैक हो सकते हैं।
निश्चित तौर पर हमारे साथ रहे सीधी के पुलिस अधीक्षक पंकज कुमावत सर, जिनके द्वारा लगातार यह कहा गया कि सीधी में अपराधन खातिर जो है खत्म करे खातिर लगातार सीधी पुलिस जो है प्रतिबद्ध है। साथ में महिला थाना के सौगात सीधी का मिली है तो वह महिला संबंधी अपराधन के निराकरण में पुलिस जो है प्रतिबद्ध है। और साथ में सीधी का बहुत जल्द अपना के द्वारा कहा गया है कि लगातार मांग की जा रही सीसीटीवी कैमरा खातिर तो बहुत जल्द यह सौगात मिल सकत है। अपन बहुत ख्याल रखब, अपने परिवार के बहुत ख्याल रखब। धन्यवाद, प्रणाम।